बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री सतगुरु महाराज की जय। श्री बाबा दयाराम साहेब आपकी सदा ही जय। श्री महाराज ज्वारदास साहेब आपकी सदा ही जय। श्री वंदो सतगुरु चरण को करूँ सो प्रेम प्रणाम। आशो भरण मंगल करन श्री देव चंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूल पति श्री मेहराज सुना। तेज कुंवर श्यामा जुगल को पल पल करूँ प्रणाम। पल पल करूँ प्रणाम। श्री प्राणनाथ तुम सत्य हो, तुमसे चलत जहाज़। मैं आधीन करनी नहीं, बाही ग्रहे की लाज। ज्यारे धनी धनवट करें, त्यारे बल बैरी ना हरे। वली गया काम सराड़े चढ़े, मन चितव्या कारज सरे। मन चितव्या कारज सरे। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री सतगुरु महाराज की जय। परम श्रद्धेय आत्म संबंधी श्री राजी महाराज के अत्यंत लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, श्री संतोष जी चराया जयपुर से, सुमित्रा जी, अशोक जी तनेजा जयपुर से, हमारी अनीता जी तनेजा, आशा जी मदान, हमारी नीलम मेहता जी और परम धाम की लाडली आत्माओं, आप सभी उपस्थित हो रहे हैं। अंकिता जी, राहुल जी, अन्नू गर्ग जी, आइए लाडले सुंदर साथ जी, हम धाम धनी जी के श्री चरणों में अपनी सुरता को जोड़ते हुए एक भजन गाते हैं, फिर थोड़ी वाणी चर्चा का आनंद लेंगे। ठीक है सुंदर साथ जी। निस्बत अरश की जान कर मेरे साहिब आ गए हो। निस्बत अरश की जान कर मेरे साहिब आ गए। इश्क इलम की दात वो लौटाने आ गए। निस्बत अरश की जान कर मेरे साहिब आ गए हो। निस्बत अरश की जान कर मेरे साहिब आ गए। जब जब ये साथ आपका माया में खो गया, जब जब ये साथ आपका माया में खो गया, पाकर के प्यारे आपका बस आपका हो गया। जब जब ये साथ आपका माया में खो गया, पाकर के प्यार आपका बस आपका हो गया। पहचान निज स्वरूप की करवाने आ गए। निस्बत अरश की जान कर मेरे साहिब आ गए हो। निस्बत अरश की जान कर मेरे साहिब आ गए। चरणों तले बैठाया करिश्मा ये मेहर का, चरणों गले बैठाया करिश्मा ये मिहर का। निज नाम से उतारा रंग माया के जहर का। निज नाम से उतारा रंग माया के जहर का। पहचान निज स्वरूप की करवाने आ गए। निस्बत अरश की जान कर मेरे साहिब आ गए। हो निस्बत अरश की जान कर मेरे साहिब आ गए। सुर सज गए हैं प्यार के इस दिल के साज पर। सुर सज गए हैं प्यार के इस दिल के साज पर। सदके में तेरे लाड के वारी सिरी राज पर। सदके में तेरे लाड के वारी सिरी राज पर। सुर सज गई है प्यार के इस दिल के साज पर। सदके में तेरे लाड के वारी सिरी राज पर। मीठे वचन वो प्यार के, मीठे वचन वो प्यार के आत्म को भा गए। निस्बत अरश की जान कर मेरे साहिब आ गए। हो निस्बत अरश की जान कर मेरे साहिब आ गए। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।
पीयू पाँच बेर हम वास्ते सागर में डारिया आप, सो नजरों न आवे प्रेम बिना बिना मेहर या मिलाप, बिना मेहर या मिलाप। तुम्हें धनी बिना कौन दूसरा, ए उड़ावे अंधेर। तुम देखो साथ विचार के, जिन भूलो इन बेर, जिन भूलो इन बेर। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। परम श्रद्धेय, परम वंदनीय, धामधनी के अत्यंत लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, परम धाम की निस्बती आत्माओं, आप समस्त के सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राजश्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। लाडले सुंदर साथ जी, एक बात तो पक्की है कि हम परम धाम की निस्बती आत्माएँ ही इस फेसबुक पर वाणी चर्चा का रसपान कर रही हैं। उनकी कृपा के बिना, उनकी निस्बत के बिना, संबंध के बिना, लाडले सुंदर साथ जी, ये वाणी चर्चा किसी को अच्छी लगे, रस आए, आनंद आए, कोई आत्मा बेसब्री से इंतज़ार करे इस वाणी का, चर्चा का, तो वो कोई परम धाम की आत्म हो सकती है। लाडले सुंदर साथ जी, इतना बड़ा ये विश्व ब्रह्मांड के अंदर विचार कीजिए, कितनी आत्माएँ परम धाम से आई हैं, क्योंकि पाँच हज़ार सुंदर साथ श्री पाँच पद्मावतीपुरी धाम श्री बंगला जी के अंदर थे ना लाडले सुंदर साथ जी, तो उनमें सिर्फ़ 500 ही ब्रह्म सृष्टि थे और 1500 ईश्वरीय सृष्टि थे और 3000 जीव सृष्टि थे। तो खासल खास 500 जुलजुलाट ही निकले जिन्होंने शिरजी साहिब जी के स्वरूप की, उनकी शोभा की, उनकी इस वाणी चर्चा की पूर्ण पहचान करी कि ये धाम के दुल्हा है, अक्षरातीत, हक्की सूरत, निष्कलंक बुद्ध अवतार हम आत्माओं को जगाने के लिए इस धरातल पर इस 28वें कलयुग के अंदर साक्षात प्रकट हुए हैं। क्योंकि शिरजी साहिब जी चर्चा के अंदर रोज फरमाते थे, हम आए एते काम, ब्रह्म सृष्टि ले जाने घर धाम। हम तो इतना ही काम करने आए हैं कि परम धाम की आत्माओं को जागृत करके, पहचान करा के और उन्हें निज घर ले जाने के लिए।
लाडले सुंदर साथ जी, हम सुन रहे थे कि पीयू पाँच बेर हम वास्ते सागर में डारिया आप। हमारे प्रीतम ने हम आत्माओं के लिए पाँच बार इस मोह सागर के अंदर, इस संसार के अंदर हम ब्रह्म आत्माओं के लिए आए धनी। पहले ब्रजमंडल में आए, फिर रास में आए, फिर अरब देश के अंदर मोहम्मद साहब जी के स्वरूप में आए और चौथा स्वरूप सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी के स्वरूप में आए और पांचवी बार श्री प्राणनाथ बन के पधारे। और धाम के धनी चौपाई के अंदर फरमा रहे हैं कि तुम्हें धनी बिना कौन दूसरा, ए उड़ावे अंधेर। ए लाडले सुंदर साथ जी, अपने प्रीतम के बिना, अपने धनी के बिना भला इस अज्ञानता को हटाने के लिए इतनी वाणी चर्चा कौन सुनाएगा? धनी के बिना कौन दूसरा हो सकता है जो हम ब्रह्मात्माओं की इतनी फिक्र करे? किसी को भी इस ब्रह्मांड के अंदर हमारी फिक्र क्यों हो सकती है? एक श्री इंद्रावती जी की आत्म ने कहा, मैं पिछले साथ की करूँ बड़ी फिक्र, क्योंकि वो हमारे धाम दुल्हा है ना। श्री इंद्रावती जी के अंदर हक की सूरत साक्षात धाम दुल्हा विराजमान है और वही उन्हीं को चिंता है हमारी, है ना। इस मोह सागर के अंदर मेरी ब्रह्म आत्माएँ डूब रही हैं, है ना। और डूबी हुई आत्माओं को जगाने के लिए स्वयं धामधनी फरमा रहे हैं कि तुम्हें धनी बिना कौन दूसरा, ए उड़ावे अंधेर। कहते ये अज्ञानता को, ये अंधकार को, ये माया का पर्दा आपके प्रीतम के बिना आपके ऊपर से कौन हटाएगा? तुम देखो साथ विचार के। ए सुंदर साथ जी, शिरजी साहिब जी फरमाते हैं कि ए सुंदर साथ जी, आप विचार कीजिए, जिन भूलो इन बेर। ये तीसरा जागनी ब्रह्मांड है सुंदर साथ जी। और जागनी ब्रह्मांड के अंदर हम ब्रह्म आत्माओं को धामधनी ने दर्पण की तरह दिखा दिया कि पाँच बार मेरे प्रीतम हमें जगाने के लिए आए। सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी के स्वरूप में आए तो आड़ी का लीला कर करके सुंदर साथ को जगाया। और हम सोचे कि आड़ी का लीला धनी ने क्यों की, उस समय जरूरत थी सुंदर साथ जी, क्योंकि परम धाम की आत्माएँ ऐसे मृत्यु लोक के अंदर, ऐसे नासूत के अंदर उतर के आई, तो उन आत्माओं को सीधा कैसे समझाया जाता कि आप परम धाम से आए हो। ये समझाने के लिए सतगुरु देवचंद्र जी महाराज को आड़ी का लीला करनी पड़ी।
जिसमें अखंड ब्रिज का दर्शन कराया, अखंड रास का दर्शन कराया, है ना, परम धाम का दर्शन करवाया, हमारे परात्म वाले तन का दर्शन कराया। क्यों कराया सुंदर साथ जी? इसलिए कि इन आत्माओं को ईमान आ सके, विश्वास आ सके आ सके कि हम ही आए ब्रजरास में, हम ही आए इत, घरों बैठे देखी यही तमाशा तित। विश्वास दिलाना था और सीधा कैसे मनाते सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज? तो दिखा दिखा के चमत्कारी लीला कर करके सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज ने रूहों के लिए बहुत मेहनत की कि ये जाग जाएँ, ये पहचान करें। पर सुंदर साथ उस समय आड़िका लीला की बाहर के अंदर ही दृष्टि जुड़ी रह गई और उनके स्वरूप की पूर्ण पहचान नहीं कर सके। तो सिरजी साहब जी फरमाते हैं कि एक बेर भूले आदमी, सिरजी साहिब जी श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमा रही हैं कि एक बेर भूले आदमी, कोई आदमी अगर एक बार भूल जाए ताए और बेर आवे सुध, तो उसको दूसरी बार तो नहीं भूलना चाहिए ना, क्योंकि सतगुरु देवचंद्र जी महाराज आए, निज नाम महामंत्र अखंड तारतम लेके पधारे, साक्षात आवेश के स्वरूप उनके अंदर विराजमान थे, तो हमने उनको नहीं पहचाना। तो श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमा रही है, चलो एक बार आदमी भूल जाए कोई बात नहीं, ताई और बेर आवे बुद्ध, जब दूसरी बार आ चुके हैं धाम के धनी, प्राणनाथ बन के आ चुके हैं, अब तो हमें जागना चाहिए। और अब तो वो अठारह हजार सात सौ अठावन ये तारतम वाणी लेके पधारे हैं। और लाडले सुंदर साथ जी, जिस तारतम वाणी के अंदर हमारे घर की बातें हैं, हमारी अपनी कहानी है इस तारतम वाणी के अंदर, तो फरमा रहे हैं ए चोटा सैया सिर एतिया। जब सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज धाम चले गए, श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं मैंने इतनी चोटें सहन करी सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज के जाने के बाद, क्योंकि जब सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज धाम पधारे लाडले सुंदर साथ जी, तो उसके बाद गुरुपुत्र बिहारी जी को गादी पर विराजमान किया गया। और वही गुरुपुत्र बिहारी जी ने किस प्रकार से श्री महाराज जी को, हमारे श्रीजी साहब जी को हवसा के अंदर भेज दिया, और हवसा के अंदर जाके कितना कुछ उन्होंने, कितनी चोटें वहां भी सहन की, और तारतम वाणी के प्रचार प्रसार के अंदर गुरुपुत्र बिहारी जी ने कितनी बाधा डाली, कैसे खंबालिए को राजा को जाके कह दिया कि यहाँ से श्री महाराज निकलेंगे, आप उनको बंदी बना लेना। कितने प्रकार की चोटें सहन करी। तो फरमा रहे श्री साहब जी, ए चोटा सैया सिर एतिया तो भी ना हुई तुम्हें सुध। तो कहते कितनी चोट सहन करी और इतनी चोट सहन करने के बाद भी सुध नहीं आ रही।
अब ढील ना कीजिए एक पल। धामधनी फरमाते हैं, श्री इंद्रावती जी की आत्म के अंदर साक्षात विराजमान होके के लाडले सुंदर साथ जी, अब ढील ना कीजिए एक पल। ए लाडले सुंदर साथ जी, अब एक क्षण के लिए भी देरी मत करना, इतना ही बैठन का लाग। कहते हैं यहाँ हमें खाली निठल्ले होके नहीं बैठना, और खाली बैठे रहेंगे आलस करके तो यहाँ से लाभ मिलने वाला नहीं है। एक पलक के कोट में हिस्से, एक पल का जो करोड़वा हिस्सा होता है, हो जासी बड़ा अभाग। ए लाडले सुंदर साथ जी, धामधनी फरमाते हैं कि अब आप अपनी सुरता को इस तारतम वाणी के अंदर जोड़ लीजिए, धनी की प्रेम से सेवा कीजिए, धनी के चरणों में समर्पित हो जाइए, चाहे वाणी पढ़ते हुए, चाहे चितवनी करते हुए, चाहे तारतम का पाठ करते हुए, चाहे तन से सेवा करके, मन से करके, धन से करके, जिस प्रकार से भी हो सके। धनी जी कहते हैं, ए सुंदर साथ जी, अब हमें अपना जो जीवन है ना, हमें अपना जीवन प्रेम और सेवा के अंदर कुर्बान करना है। क्योंकि लाडले सुंदर साथ जी, ये हमें सुनहरा मौका मिला है, सुंदर अवसर मिला है कि हमारे स्वामी श्री प्राणनाथ जी दूसरे तन के अंदर साक्षात प्राणनाथ बन के आए हैं और हमें जगा रहे हैं। कहूं गुस्सा कर वचन, सोना वाले मेरी जुबाएं। देखिए सुंदर साथ जी, हमें शिरजी साहिब जी, श्री इंद्रावती जी के अंदर विराजमान धामधनी कितना प्यार करते हैं। आप उनके शब्दों को सुनो तो सही, देखो तो सही, एक एक शब्द सुनो। कह रहे हैं कहूं गुस्सा कर वचन, कहते हैं मुझे गुस्सा आता है, भी गुस्सा करके मैं इन सुंदर साथ को सावचेत करूं, कठोर वचन कहूं, क्रोध से वचन करूं, कठोर शब्दों का मैं इनके लिए प्रयोग करूं, सोना वाले मेरी जुबाएं। पर कहते मेरे सुंदर साथ के लिए मेरे मुख से कठोर शब्द निकलते ही नहीं, मेरी जुबा कह ही नहीं सकती सुंदर साथ को। दिल करता है, गुस्सा भी आता है, पर कठोर शब्द, क्रोध के अंदर शब्द कहूं, गुस्से के अंदर कहूं, तो कहते हैं सोना वले मेरी जुबाएं, वो मेरी जुबा से निकलते नहीं। पर इत नफा क्या हो सी। चलो श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमाती हैं, कि लाडले सुंदर साथ जी, आप विचार कीजिए, इस माया के अंदर आप लगे रहोगे और मैं आपको लड़ के, डांट के, गुस्से के साथ, क्रोध के साथ भी नहीं कहना चाहती। अगर मैं कुछ भी नहीं कहूँगी, है ना, तो कहते हैं यदि आप इस प्रकार बंधनों में फंसे रहोगे तो तुम रहे माया लगाए। तो आप विचार कीजिए कि इस माया के अंदर फंसे रहोगे तो आपको क्या लाभ मिलेगा परम धाम के अंदर। और आज ऐसी घड़ी चल रही है, जेवड़ो लाभ तेवड़ो जोखम। जितना ब्रह्म सृष्टि यहाँ से लाभ लेके जा सकती है, उतनी इस 28वें कलयुग के अंदर, जागनी ब्रह्मांड के अंदर हानि भी हो रही है। तो धनी जी फरमा रही हैं कि लाडले सुंदर साथ जी, आप विचार कीजिए, पर इत नफा क्या हो इसी, अगर हम माया के अंदर लगे रहेंगे सुबह से लेकर रात तक, ना हम वाणी पढ़ें, ना हम चितवनी करें, ना हम चर्चा सुने, ना हम ध्यान में बैठे, तो लाडले सुंदर साथ जी धनी कहते तुम रहे माया लगाए, माया के अंदर लगे रहोगे तो क्या लाभ होगा। टेढ़े सुकुन तुम्हें कहूं, कहते मैं टेढ़ा शब्द आपको अगर कहूं सो काट करूं जुबा दूर। ए लाडले सुंदर साथ जी, आप इतनी लाडलियाँ हो, आप इतनी प्यारियाँ ही हो धनी की, कि मैं टेढ़ा शब्द भी अगर सुंदर साथ से कहूं ना तो मेरा दिल करता है काट करूँ जुबा दूर। जहाँ से ये जिब्या निकल रही है ना, मैं मूल से इस जिब्या को काट के अलग कर दूँ, अगर मैं मेरे सुंदर साथ को टेढ़ा शब्द कहूँ। टेढ़ा शब्द, गुस्से का शब्द, क्रोध से शब्द, श्री इंद्रावती जी कहती हैं अब मेरे से नहीं दिए कहा जाता। और फरमा रही हैं पर इन माया का तुमको, पर लाडले सुंदर साथ जी, इस माया का आपको का हो सी रोशन नूर। कहते तारतम ज्ञान का उजाला अंतस्करण के अंदर नहीं हो पाएगा। अगर इस माया के अंदर हम ऐसे ही लिप्त रहेंगे, ऐसे ही लगे रहेंगे, तो ये तारतम वाणी हमारे अंदर कैसे प्रकाश करेगी, कैसे उजाला करेगी, है ना सुंदर साथ जी। ना पहचाने इन उजाले, कहते इतना उजाला कर दिया धनी, धनी अठारह हजार सात सौ अठावन ये वाणी लेके आ गए। उजाला का मतलब होता है सुंदर साथ जी, हमें धामधनी ने पूर्ण पहचान करा दी। आज हम जितनी आत्माएँ ये वाणी चर्चा सुन रही हैं, है ना, तो वो सब आत्माएँ को पता है, सब आत्माओं को पता है कि हम परम धाम से खेल देखने के लिए इस संसार में आए हैं और हमारा परात्म का तन धनी जी के चरणों में बैठा है, है ना।
और पहले हम ब्रिज में आए थे, फिर रास में आए और हमारी इच्छा पूर्ण नहीं हुई तो हम तीसरे जागनी ब्रह्मांड में आए और हमारे लिए ही सदगुरु देवचंद्र जी महाराज आए, हमारे लिए ही स्वामी श्री प्राणनाथ जी आए, हमारे लिए ये तारतम वाणी आई। तो लाडले सुंदर साथ जी, ये जागनी है हमारी। ये हमें धनी ने शीशे की तरह सब कुछ दिखा दिया, क्योंकि वाणी दर्पण है। दर्पण की तरह वाणी ने हमें अपनी पहचान करा दी है। हमें पूर्ण पहचान हो चुकी है कि हम परम धाम से इस खेल को देखने के लिए आए हैं और तारतम वाणी ने जागनी ब्रह्मांड के अंदर पूरा उजाला कर दिया है, पूरा प्रकाश कर दिया है। शिव जी ने कहा, बेशक हुए हो तुम मोमिनो, बेशक करो शहूर, तुम बेशक हो गए हो तो चिंतन करो। क्या चिंतन करें कि हमारे धाम के धनी हमारी निस्बत समझ के, हमारा संबंध समझ के, है ना, और कितने सुख देने के लिए हमें आए हैं, ना पहचाने इन उजाले। कहते इस उजाले के अंदर भी हम नहीं पहचान ले। ये दो ए साख पूरन, और दो स्वरूप आ गए साक्षियां देने के लिए। उजाला किया दो स्वरूपों ने। धनी श्री देवचंद्र जी महाराज तारतम लेके पधारे और श्री इंद्रावती जी के अंदर स्वयं हक की सूरत स्वामी श्री प्राणनाथ जी तारतम का तारतम लेके अठारह हजार सात सौ अठावन ये वाणी लेके पधारे। तो कह रही है दो स्वरूपों ने आके पूर्ण साक्षी भी दे दी। ना पहचाने इन उजाले, ये दो ये साख पूर्ण, कहते दोनों स्वरूपों ने आके पूर्ण साक्षी दी है। पीछे पीयू आगे वतन में, क्यों होसी मुख रोशन। कहते अगर हम आज भी पहचान ना करेंगे तो परम धाम के अंदर धनी के सन्मुख जब बैठेंगे तो हमारी क्या हालत होगी सुंदर साथ जी। <clears throat> और धनी कहेंगे मैंने फेसबुक पे आप समस्त आत्माओं को कितनी वाणी चर्चा सुनाई थी, कितनी पहचान कराई थी, क्योंकि जब लग भूली तब लग नहीं दोष, जब जागी हक इल्मे तब भूली सिर अफसोस। जब तक कोई आत्मा भूली हुई हो तो उसको दोष नहीं लगेगा। अब जब धनी ने जगा दिया और हमें पूर्ण पहचान हो गई कि हमारे सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज, स्वामी श्री प्राणनाथ जी तारतम और तारतम वाणी लेके हमारे लिए पधारे हैं और ये तारतम वाणी का पूर्ण उजाला मेरे प्रीतम ने, मेरे धनी ने मेरे लिए किया है। ये सब पता होते हुए भी अगर हम नहीं जागे तो क्यों होसे मुख रोशन। तो परम धाम के अंदर हम किस प्रकार से हमारे चेहरे के ऊपर रोशनी होगी, किस प्रकार से हम उज्जवल मुख से उठेंगे। सुंदर साथ जी, पहले नजरों देखते गयो अवसर टूटी आस। श्री इंद्रावती जी की आत्म के अंदर धामधनी साक्षात विराजमान होके कह रहे हैं कि लाडले सुंदर साथ जी, पहले आंखों देखते हुए सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज हमारे सामने चले गए और हमारी बहुत सारी आशाएं सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज के साथ बंधी हुई थी। और ऐसे सतगुरु देवचंद्र जी महाराज जब धाम चले तो कहते हमारी आस उम्मीद सब टूट गई। निकस गए जब हाथ से तब आपन भय निराश। जब हमारे हाथ से सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज चले गए तो हम निराश हो गए थे, क्योंकि लाडले सुंदर साथ जी, जब तक श्री इंद्रावती जी की आत्मा को हवसे के अंदर साक्षात दर्शन धनी ने नहीं दिया था, तब तक श्री इंद्रावती जी की आत्मा के अंदर वो विरह था कि मेरे सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज मुझे छोड़ के चले गए। लेकिन जब साक्षात दर्शन दिए तब उन्हें पहचान हुई कि वो तो कहीं नहीं गए, आपन में बैठा आधार, वो आधार हमारे प्रीतम तो हम मेरे हृदय के अंदर आके साक्षात विराजमान हो गई हैं। एक ठौर ऐसा विषम नास होए मिने खिन्न। कहते हैं ये जो जगत है ना, ये जो संसार है ना, ये विषय से भरा हुआ है और इसका तो क्षण में प्रलय को प्राप्त हो जाएगा ये संसार तो। सियाने हो तुम साथ जी, सब चतुर्वची खिन्न। तुम तो सियाने समझदार हो सुंदर साथ जी, तुम तो शूरवीर आत्माएं हो, तुम इस माया को छोड़ना चाहो, धनी की तारतम वाणी का बल लेके अपनी आत्मा के अंदर आत्म बल को जगा के शूरवीरता तो तुम ही दिखाओगे ना, तुम्हारे बिना कौन है शूरवीर इस संसार के अंदर। फिर फरमाते हैं तुम सियाने मेरे साथ जी, ए मेरे सियाने समझदार सुंदर साथ जी, जिन रहो विषय रस लाग। ये घर, ये परिवार, ये संसार, सिर जी ने तो इतना बड़ा वर्णन किया है कि ये तकिया, ये गद्दा, ये चद्दर, ये सिराना, ये ओछाड़, ये सब कुछ क्या है? विष की तलाई, विष का ओढ़ना, विष का तकिया, सब कुछ विष। क्योंकि विष किसको कहते हैं? जब हम नींद हमें आती है और हम प्रीतम को भूल जाते हैं तो हम विष के अंदर, इस जहर के अंदर डूब जाती हैं। तो धनी जी फरमा रहे हैं तुम सियाने मेरे साथ जी, जिन रहो विषय रस लाग, पाँव पकड़ कई श्री इंद्रावती, उठ खड़े रहो जाग। श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमाती हैं कि लाडले सुंदर साथ जी, आप बहुत सियाने हो, आप शूरवीर हो, आपके पास तारतम है, तारतम का तारतम है, और ये तारतम के तारतम को ही धनी ने हिम्मत कहा है, इतनी ताकत है आपके अंदर। तो कहते जिन रहो विषय रसलाग, पांव पकड़ कहें श्री इंद्रावती। श्री इंद्रावती जी कहती हैं मैं आपके चरण पकड़ के कहती हूँ, पांव पकड़ कहे श्री इंद्रावती, उठ खड़े रहो जाग। ए सुंदर साथ जी, आप उठ जाइए। कहाँ उठे? मूल मिलावे के अंदर अपने परात्म वाले तन में उठ जाओ, और वहां पर आत्म वाले तन, तन की जागनी तभी होगी जब हमारी ये आत्म जागृत होगी। लाडले सुंदर साथ जी, तो धाम के धनी फरमा रहे हैं कि ए लाडले सुंदर साथ जी, उठ के आप खड़ी रहो, लियो अंग में आनंद, इश्क दिखाओ अपना, माशूक करो पसंद। आप उठ के खड़े हो जाओ और अपने अंतस्करण के अंदर आनंद लेके अपने प्रीतम को ये वाणी पढ़ के रिझाओ, चितवनी करके रिझाओ, तन से सेवा करके, मन से सेवा करके, धन से सेवा करके आप धाम धनी को रिझाओ। और जो आत्माएं आज धनी को रिझा लेंगी सो इत भी हुए धन धन, और धाम धनी भी कहें धन धन, वो दोनों ठौर में धन धन हो जाएंगी। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। लाडले सुंदर साथ जी, हमारा ये प्रकरण पूर्ण हो चुका है। आइए हम चौपाई दोहराते हैं। उठ खड़े रहो जाग, तुम सियाने मेरे साथ जी, जिन रहो विषय रस लाग, पाँव पकड़ कहें श्री इंद्रावती, उठ खड़े रहो जाग, उठ खड़े रहो जाग। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। समस्त सुंदर साथ वाणी चर्चा का आनंद ले रहे हैं। अनूपगढ़ से हमारे राकेश जी प्रणामी, अरुणा जी प्रणामी, बॉम्बे से हमारी पद्मा जी, है ना, और भी जिन सुंदर साथ के मैं नाम नहीं ले पा रही, यूएस से अनीता जी पटेल, राज जी, है ना, शशि जी हमारी जयपुर से, कालिंदी, हमारे प्राण भाई साहब, समाज सुंदर साथ वाणी चर्चा का जो आनंद ले रहे हैं, ऐसे सुंदर साथ जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। प्रणाम जी, लाडले सुंदर साथ जी, कल फिर मिलते हैं राइट साढ़े आठ बजे। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय, आज के आनंद की जय। प्रणाम जी।